जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पंकज चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Pankaj Fauji group. दोस्तों, काफ़ी टाइम से बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं CRPF Head Constable Ministerial की Vacancy पिछले महीने आने वाली थी, लेकिन उनकी अदर देन Vacancy जो है वो निकल रही है, जिसकी वजह से ये डिले हो सकता है। तो आज हम इस सारे टॉपिक को कवर करेंगे कि आपकी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो बच्चे वेट कर रहे हैं, ये Vacancy कब आने वाली है। इसमें हम जानेंगे कि इसकी एज रिलैक्सेशन क्या होगा, क्योंकि जो बच्चे इसको बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं उसके लिए सब कुछ जानना ज़रूरी है कि उसकी एज रिलैक्सेशन क्या होने वाली है और किस एज ग्रुप के लिए है वो, आ, उसकी Qualification क्या होगी, हाइट क्या मांगते हैं, चेस्ट क्या मांगते हैं। आज हम इस वीडियो में सारा कुछ क्लियर करने वाले हैं। उसका प्रोसीजर सारा मैं आपको बता दूंगा और मैं बताऊंगा कि आपका इसके फॉर्म कब आने वाले हैं। जब नोटिफिकेशन तो चैनल पे बने रहें। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम सीआरपी या अदर Vacancy से रिलेटेड आपको जानकारी देते रहते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसकी जो Vacancy है उसमें आपकी अगर Qualification की बात करें तो आपकी टेन प्लस टू आपकी इसमें Qualification मांगते हैं। आपकी एज 18 से 25 साल जनरल के लिए, 18 से 28 साल हो जाती है ओबीसी के लिए, क्योंकि उनको तीन साल की छूट मिल जाती है। एससी की बात करें, एससी और एसटी की बात करें तो दोस्तों उसमें उनको पाँच साल की छूट मिलती है और ये हो जाती है आपकी 18 से 30 साल के लिए। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ये आपके लिए सुनहरा अवसर है, क्योंकि अगर आप फिजिकल में थोड़ा वीक हैं और अगर आपका रिटन एग्जामिनेशन ठीक है तो आप इस भर्ती को देख सकते हैं, क्योंकि इसमें जो रिटन एग्जामिनेशन होता है वो आपका 200 नंबर का होता है। अब 200 नंबर में क्या क्या आता है? आता है आपका मैथ, रीजनिंग, आपका क्लियर के लिए एप्टीट्यूड आता है और आपका इंग्लिश या हिंदी इसमें से आ जाता है, जीके इसमें नहीं आता है। टोटल 200 नंबर का ये हो गया और 25 नंबर का आपका हो जाएगा क्लियर के एप्टीट्यूड, जो जिसमें आपका डिस्क्रिप्टेड होगा वो एग्जाम, और उसमें आपका 25 नंबर का होगा एसे और लेटर उसमें आपका लिखाया जाएगा, क्योंकि ये जो Vacancy है आपकी ये ओनली ऑफिशियली है, तो उसमें आपका देखा जाएगा कि आपका रिटर्न पावर कैसा है, आप लेटर या ड्राफ्टिंग या डीएफए कैसे बना सकते हैं, उस सारे के विषय में आपसे पूछा जाएगा। हमने इसकी एजुकेशन की बात कर ली, टेंथ ट्वेल्थ होना चाहिए। उसके बाद हमने इसकी एज की बात कर ली। अब बात करते हैं आपका कि इसमें फिजिकल क्या होता है। देखिए बच्चे, इसमें फिजिकल नाम मात्र की होती है, आपका हाइट, वेट, चेस्ट ये नॉर्मल नॉर्मल नापा जाता है। इसमें आपका रनिंग नहीं होता है, रनिंग नहीं होता है। जो बच्चे रनिंग में कमज़ोर हैं वो इसको अप्लाई करें, बहुत अच्छी Vacancy है। एक मैं वीडियो देख रहा था, उसमें बता रहे थे कि सीआरपी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो Vacancy होती है ये उन बच्चों के लिए अच्छी होती है जो पढ़ने में थोड़ा वीक होते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी मेरिट लो जाती है। लेकिन ये सबसे बड़ी गलतफहमी है आपकी। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की आज के टाइम पे वैकेंसी की जो मेरिट है बहुत ज़्यादा हाई जाती है। लास्ट टाइम जो गई थी 164 के आसपास गई थी लमसम 200 में से, या आसपास लमसम थी वो, तो आप अनुमान लगा लें वो ज़माने लद गए जो किसी भी वैकेंसी में मेरिट जो थी लो जाती थी। आजकल बच्चे टाइपिंग की भी तैयारी कर रहे हैं, उधर रेस की भी तैयारी कर रहे हैं, मतलब हर फील्ड में अपना एफर्ट्स वो दे रहे हैं। तो आज के टाइम में ये नहीं कह सकते कि हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी जो आएंगी या उसमें मेरिट लो रहने वाली है। इसको ध्यान में रखते हुए आप गुमराह ना हो। मैं बच्चे खुद का एक्सपीरियंस बता रहा था, क्योंकि मैंने दो हज़ार जो पंद्रह वाली वैकेंसी आई थी उससे पहले वो मैंने देखी थी और उसमें मैंने टाइपिंग भी क्वालिफाई किया था। तो मैं आपको बता दूं, इस गलतफहमी में मत रहना कि इसकी जो मेरिट है वो लो रहती है, इसकी मेरिट भी बहुत ज़्यादा हाई जाती है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं तो देखिए, पहले इसका आपका फॉर्म भरेंगे, उसके बाद आपका एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपका इसका फिजिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा। मेडिकल नॉर्मल होता है। अगर आपको किसी चीज़ में फिजिकल परेशानी है या आपका किसी मेडिकल में परेशानी है तो आप हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी भर सकते हैं। इसमें जो मेडिकल ट्रीटमेंट होता है, मेडिकल आपका चेकअप होता है, वो ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। कांस्टेबल जीडी के मुकाबले हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की जो मेडिकल होता है आपका बहुत नॉर्मल होता है। इसमें फिजिकल नाम मात्र का है, तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करें। आगे बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं टाइपिंग के बारे में बात करते हैं। बच्चा, इसमें जो टाइपिंग होती है वो आपकी इंग्लिश की जो होगी वो 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी की होगी आपकी 30 वर्ड पर मिनट। इसमें क्या है, नेगेटिव इसमें होता नहीं है, क्वालिफाई आपका मार्क्स होना है, उसके बाद आपकी मेरिट लगाते हैं। तो जो टाइपिंग होती है, स्किल टेस्ट जो होता है उसमें आपको ओनली क्वालिफाई करना है, उसके मार्क्स आपके नहीं लगते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी बात होती है बच्चा, उसमें बैक स्पेस का आप यूज नहीं कर सकते हैं। जब आप टाइपिंग करेंगे तो बैक स्पेस यूज नहीं करते तो वहाँ पे बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा छटते हैं, वहाँ पे आपके बहुत ज़्यादा जो कंपटीशन कम हो जाएगा, लेकिन मेरिट उसकी फिर भी हाई जाती है, क्योंकि सारे बच्चे तैयारी करते हैं। वो पहले जो था कम बच्चे निकलते थे टाइपिंग में, अभी के दौर में बच्चे काफ़ी निकलते हैं, तो मेरिट उसकी हाई फाई जाती है। जैसे ही आप मेडिकल क्वालिफाई कर लेते हैं, इसकी टाइपिंग क्वालिफाई कर लेते हैं, फाइनल मेरिट लगेगी। और हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की जो वैकेंसी होती है उसमें 10 गुना बच्चे आपके बुलाए जाते हैं नेक्स्ट स्टेप के लिए, मेडिकल के लिए। मेडिकल नॉर्मल होता है, उसके बाद आपका अगर आपको रीमेडिकल दे दिया जाता है तो री रीमेडिकल मिल जाता है। मेडिकल में बच्चा अगर आपकी हाइट थोड़ी बहुत कम होती है तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में वो चला देते हैं, और उसका जो मेडिकल है बिल्कुल नॉर्मल होता है, इतना ज़्यादा नहीं होता। चेस्ट आपका प्रॉपर होना चाहिए, 80 से पिचासी पाँच का फुलाव होता है, हाइट भी चल जाएगी। उसके बाद आप फाइनल सिलेक्शन होगा।
अब बात कर लेते हैं, ये सब तो हो गया इसका ओवरव्यू कि इसमें क्या क्या आने वाला है। अब मैं बताता हूँ कि आपकी जो वैकेंसी है, कित नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है और वो वैकेंसी आने कब वाली है। तो दोस्तों जो अभी पता चल रहा है कि आपकी जो वैकेंसी है सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में आने वाली है। क्यों? क्योंकि सीआरपीएफ की अदर दूसरी भी वैकेंसी आ रही है, नर्सिंग की आ रही है, और एक और न्यूज आई थी कि कांस्टेबल जीडी आरएफ की इक्कीस हज़ार वैकेंसी सीआरपी में आने वाली है। तो उसी के अकॉर्डिंग में ये सीआरपी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी आएंगी और आपको बहुत जल्द ये वैकेंसी आने वाली है और अप्रैल के सेकंड वीक में ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएंगी। और जो नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें तो ये आठ सौ पिछहत्तर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी होंगे इसमें आठ सौ पिछहत्तर सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में ये आपके आ जाएंगे। तो अपनी तैयारी करते रहें और टाइपिंग के लिए इसमें ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता है। अगर मान लो आज इसका टाइपिंग हो, आज इसका रिजल्ट आ जाता है रिटर्न का, तो पंद्रह से बीस दिन आपको मैक्सिमम होता है, उसी में आपको सारा कुछ कवर करना पड़ता है। तो इसी दौरान में आपको अपना फिजिकल का भी करना है, जो भी अपना चेस्ट वेस्ट का देखना है, उसके बाद अपना रिटर्न का भी इसी में तैयारी करनी है, आपको टाइपिंग की भी तैयारी करनी है। देखिए लास्ट टाइम में टाइपिंग में क्या होता है, जब आप टाइप करते हैं तो ये जब पीछे कोई खड़ा होता है तो हाथ कांपने लगते हैं। तो इसमें अपना रिटन एग्जामिनेशन के साथ साथ अपनी टाइपिंग भी इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। तो ऐसा ना हो कि आप रिटन तो क्वालिफाई कर लें और टाइपिंग में आप छट जाएं, तो इसलिए अपनी टाइपिंग पे भी विशेष ध्यान दीजिए, अपने रिटन पे भी विशेष ध्यान दीजिए। इसकी मेरिट भी बहुत ज़्यादा हाई जाती है, एक सौ चौंसठ पैंसठ के आसपास अराउंड गई थी लमसम, दो सौ में से गई थी। इस बार डिस्क्रिप्शन भी है तो पच्चीस नंबर का आपका ऐसे लेटर लिखने के लिए भी आएगा। ओवरऑल देखा जाए तो सिनेरियो ये बनता है कि अप्रैल के सेकंड वीक में आपका वैकेंसी आने वाली है आठ सौ के आसपास। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।